साथियों, आजहादी का ये अमरित महोचव सिर्फ 75 वर्षों का उत्सव मात्र नहीं है, बलकि आजहादी के हमारे नायक नाईकाओं ने आजहाद भारत के लिए जो सपने देखे थे, उन सपनों को सेलिब्रेट करना, उन सपनों को परिपूर्ण करना, उन सपनों में एक नया सामर्त भरना, और नए संकल्प लेकर के आगे बढ़ने का ये पल है, आजहादी के लंबे संगर्ष में, जिसने भी हिस्सा लिया, उसने इस अंदोलन में एक अलग डाइमेंशन को जोड़ा, उसकी उर्जा बढ़ाई, किसी ने सत्यागर्य का रास्ता अपनाया, किसी ने अस्त्र सस्त्र का रास्ता चुना, किसी ने आस्त्र और अध्यात्म का रास्ता चुना, तो किसे ने intellectually आजादी की अलग को जगाने में अपनी कलम की ताकत का उप्योग किया किसे ने कौट कचरी में मुकदमे लड़कर के देश की आजादी में एक नई ताकत भनने का प्रयास किया इसलिए आज जब आया हम आजाजी के पच्चतर वर्ष का पर्व मना रहे हैं तो प्रत्ते देश्वासी का कर्तव है कि वो अपने अपने स्तर पर अपना कोई विशिष्ट योगदान राष्ट के विकास में जरूर जोड़े आप देखिए अगर हम राष्ट के तौर पर देखे तो भारत ने बीते आठ वर्षों अलग अलग आयामों पर नित्य नूतन कदम उठाए है नवीन काम करने का प्रयास किया है इस दौरां देश में जो जन्भागी दारी बढ़ी उन्हों ने देश के विकास को गती दी हैं देश के गरीब से गरीब नागरी को ससक्त किया है स्वच्छ भारत अभ्यान ने गरीब को सम्मान से जीने का अउसर दिया पक्के घर बिजली गैस पानी मुप्त इलाज जैसी सुविधावने हमारे गरीब की गरीमा बढ़ाई हमारे नागरीकों के आत्मविश्वास में एक नई उर्जा भर दी और साथ साथ सुविधा भी बढ़ाई कुरोना काल में मुप्त राशन की योजान ने असी करोर से अधिक देश वाच्छों को भुख की आशंका से मुक्त इदिलाई देश के आधे से अधिक आबादी जो देश के विकास के विमर्थ से फार्मल सिस्टिम से बंचिक थी एक्स्लूरेर थी उसका इंक्लूजर हमने मिशन मोड पर किया फाइनन्सल इंक्लूजर का इतना बड़ा काम इतने कम समय में दुनिया में कहीं नहीं हुआ है और सबसे बड़ी बात देश के लोगों में अभाव से बाहर निकल कर सपने देखने और सपनों को साकार करने का नया होसला हमें देखने को मिला झाल